श्री गणपति जी की जय। हर हर महादेव। शिव पुराण के अनुसार एक बार माता पार्वती ने स्नान से पूर्व शरीर पर हल्दी का उपटन लगाया था। इसके बाद जब उन्होंने उपटन उतारा तो इसे एक पुतला बना दिया और उसमें प्राण डाल दिए। इस तरह भगवान गणेश की उत्पत्ति हुई। इसके बाद माता पार्वती स्नान करने चली गई और गणपति को आदेश दिया कि तुम द्वार पर बैठ जाओ और किसी को भी अंदर मत आने देना। कुछ देर बाद वहाँ भगवान शिव आए और कहा कि उन्होंने पार्वती जी से मिलना है। द्वारपाल बने भगवान गणेश ने उन्हें अंदर जाने से रोक दिया। इसके बाद शिव गणों और भगवान गणेश के बीच भयंकर युद्ध किया, लेकिन कोई भी उन्हें हरा नहीं सका। क्रोधित शिवजी ने अपना त्रिशूल से बालक गणेश का सिर काट डाला। जब माता पार्वती को इस बात का पता चला तो रोने लगी और प्रलय करने का निश्चय कर लिया। इससे देवलोक भयभीत हो उठा। फिर देवताओं ने उनकी स्तुति कर उन्हें शांत किया। भगवान शिव ने गरुड़ जी से कहा कि उत्तर दिशा में जाओ और जो भी माँ अपने बच्चे की तरफ पीठ करके सो रही हो उस बच्चे का सिर ले आओ। गरुड़ जी को काफ़ी देर तक ऐसा कोई नहीं मिला। अंत एक हथनी नजर आई। हथनी का शरीर ऐसा होता है कि वो बच्चे की तरफ मुंह करके नहीं सो सकती। तो गरुड़ जी उस शिशु हाथी का सिर काट कर ले आए। शिवजी ने उस बालक के धड़ पर रखकर उसे पुनः जीवित कर दिया। पार्वती उसे पुनः जीवित देखकर बहुत खुश हुई और तब समस्त देवताओं ने बालक गणेश को आशीर्वाद दिया। भगवान शिव ने उन्हें आशीर्वाद दिया कि किसी भी मांगलिक कार्य की शुरुआत अगर गणेश पूजा से होगी तो वो सफल होगा। उन्होंने गणेश को अपने समस्त गणों का अध्यक्ष घोषित कर दिया। चलिए एक और कथा जानते हैं, भगवान गणेश की एक और जन्म कथा। भगवान गणेश की एक और कथा है। इस कथा के अनुसार माता पार्वती जी ने गणेश जी को पुत्र प्राप्ति के लिए कठोर तप किया था। पार्वती के तप से प्रसन्न होकर भगवान ने उनको ये वरदान दिया, आपको बिना गर्भ धारण किए दिव्य और बुद्धिमान पुत्र की प्राप्ति होगी। इससे चारों तरफ खुशी का माहौल हो गया। सभी लोग कैलाश पर्वत पर बाल गणेश को देखने आए और भगवान शिव और माता पार्वती के उत्सव में शामिल हुए। इस उत्सव में शनि महाराज भी आए और तब माता पार्वती ने उनसे बालक को आशीर्वाद देने के लिए कहा, लेकिन वह अपनी दृष्टि की वजह से बच्चे को देखने से बच रहे थे। तभी पार्वती जी ने कहा कि लगता है आपको बालक का आगमन पसंद नहीं आया।
शनिदेव ने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है। फिर उन्होंने जैसे ही अपनी दृष्टि बालक पर डाली, से बालक का सिर आकाश में उड़ गया।
उससे
चारों तरफ उत्सव के माहौल में हाहाकार मच गया। तब गरुड़ जी से उत्तम सिर लाने को कहा वे हाथी का सिर लेकर आए और उसको बच्चे के शरीर पर रख दिया।
और।
फिर शंकर जी ने बच्चे में प्राण डाल दिए। इस तरह गणेश जी को हाथी का सिर प्राप्त हुआ। फ्रेंड्स, इस तरीके से गणेश जी का जन्म हुआ था। वो दो कथा आपके साथ मैंने शेयर किए हैं। वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, शेयर करना। जो मेरी वीडियो पर पहली बार आए हैं प्लीज़ वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जिन्होंने सब्सक्राइब करके रखा उनका दिल से धन्यवाद करती हूँ। शिव भोले बाबा की और गणेश जी की कृपा सबके ऊपर बनी रहे। हर हर महादेव, जय श्री गणेश।